The next threat to child care is partner's violence. देखिए, जो हमारा माशरा है उसमें भी और इंटरनेशनली भी ख़वातीन को कमज़ोर समझ के या इसलिए कि फाइनेंशियल जो रिसोर्सेज हैं वो मर्द कमा रहा होता है तो उसको वायलेंस का शिकार किया जाता है, कुछ ना कुछ तशद्दुद, ख्वाह ये तशद्दुद फिज़िकल हो, इमोशनल हो या सोशल हो, हर सूरत में जो उस खातून के बच्चे होंगे उनको ज़रूर नुकसान पहुंचाएगा। When a woman is affected by intimate partner violence, an extreme expression of gender discrimination, and women's low status, this has negative impact for the women herself and the well-being and development of our children. अब ये नुकसान माँ को तो हो ही रहा है, लेकिन उसके बच्चे इससे बहुत ज़्यादा सफ़र करते हैं। सबसे पहले तो ख़ास तौर पे जो बेटियां हैं उनको लगता है कि हमारा स्टेटस लो है, हम कमतर हैं और जो वायलेंस हमारी माँ के साथ हो रही है यही वायलेंस कल हमारे साथ होगी। और जो बेटे हैं वो ये सीख रहे हैं कि जैसा हमारी माँ के साथ सलूक हो रहा है कल को हम भी अपने पार्टनर के साथ ऐसा सलूक कर सकते हैं। तो इस वायलेंस का, इस तशद्दुद का, ख्वाह जैसे मैंने अर्ज़ किया वो सिर्फ फिज़िकल वायलेंस नहीं है कि आप उसको कोई नुकसान पहुंचाएं, इमोशनली भी लड़ाई झगड़ा, कहीं ना कहीं कोई जज्बाती ऐसा तशद्दुद किया जाए या सोशल तशद्दुद ऐसा किया जाए, ये सारी सूरतें जो हैं ये बच्चों के लिए माँ से भी ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि माँ एक एडल्ट है, वो उसको समझती भी है, शायद उसके पीछे किसी मुसलहत को भी समझती हो, शायद कभी अच्छे वक्तों को भी याद करती हो, लेकिन बच्चे ऐसा नहीं कर सकते। वो तो जो देख रहे होते हैं उसी का मतलब ले रहे होते हैं। So recent global prevalence figures indicate that almost one third, 30% of women worldwide who have been in a relationship report experiencing some form of physical or sexual violence by their intimate partner. तीस फीसद ख़वातीन पूरी दुनिया में, हम अपने कल्चर की बात आइसोलेटेड ही नहीं करते, पूरी दुनिया के अंदर ऐसा है कि थर्टी परसेंट जो ख़वातीन हैं किसी ना किसी सूरत में फिज़िकल या सेक्सुअल वायलेंस का शिकार होती हैं, किससे? अपने ही पार्टनर से। So intimate partner violence during pregnancy increases the likelihood of miscarriage, stillbirth, preterm delivery and low birth weight babies.
जो वायलेंस ख़ास तौर पे जब माँ जो है वो हामला है, प्रेग्नेंट है, उस वक्त मर्दों की तरफ से होती है, उसके तो बड़े ही ख़तरनाक नताइज हैं। बच्चा माँ के पेट में मर सकता है, बच्चा माजूर हो सकता है, बच्चा कम वेट का पैदा हो सकता है। ज़ाहिर है जब आप उसको इमोशनली स्ट्रेस देंगे या किसी और डिप्रेशन में लेके आएंगे या सोशली डिप्रेस करेंगे तो वो अंदर ही अंदर बच्चे को नुकसान पहुंचा रहा है। और अगर फिज़िकली खुल के वायलेंस की जाएगी तो बच्चा मौके पे मर सकता है, मरा हुआ पैदा हो सकता है। सो इसके ख़तरनाक नताइज हैं इस सारे फेल के। Witnessing domestic violence as a child represents a key risk factor for toxic stress. सिर्फ ऐसा नहीं है कि बच्चा जो है उसकी सोच बदलेगी, उसके ख्यालात में तब्दीली आएगी, बल्कि वो भी डिप्रेशन का शिकार हो जाएगा, वो स्ट्रेस का शिकार हो जाएगा। और आपको पता है एक डिप्रेस्ड और स्ट्रेस इंसान ज़िंदगी में ना तो कभी खुद खुश रह सकता है, ना दूसरों को खुश रख सकता है। वो वही स्ट्रेस, वही डिप्रेशन दूसरों में पैदा करने की कोशिश करता है। आपने कभी लोगों की एग्रेसिवनेस को देखा हो तो साइकोलॉजिस्ट ये कहते हैं कि अगर कोई आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एग्रेसिव लग रहा है, ज़रूर उसके पीछे वो हालात वाक़यात हैं जब उसके साथ भी जुल्म और ज़्यादती की गई होती है और उसके साथ भी एग्रेशन से पेश आया जा रहा था। So ultimately witnessing violence against women gives girls clear messages that they are of lower worth and can expect to be treated this way in adulthood. तो एक तरह से उनकी तो सारी ज़िंदगी ख़राब होती है ना, उनके तसव्वुरात, उनके इमेजिनेशंस बनते ही इस तरह से हैं। जो स्टीरियोटिपिकल थॉट बनती है उनकी, वो यही है कि आने वाले दिनों में उनके साथ भी यही सलूक किया जाएगा और शायद वो इसी सलूक की मुस्तहिक हैं। सो इन चीज़ों से बच्चों को निकालने के लिए पेरेंट्स को एक बैलेंस्ड और समझदार रवैया अपनाना है और मर्दों के जो वायलेंस है उसको रिड्यूस करना है, ख्वाह वो अवेयरनेस से हो, उनको भी ये सब बातें पता होनी चाहिए, ख्वाह वो कुछ प्रिंसिपल्स, रूल्स और पॉलिसीज़ के तहत हो। तो बहुत से मुल्कों ने तो ऐसे रूल्स बनाए हैं कि ख़वातीन को फ़िज़िकली या और किसी तरीके से आ, कोई वायलेंस नहीं की जा सकती, लेकिन बहुत से मुल्क ऐसे हैं जो कानून होने के बावजूद भी उस पर प्रैक्टिस नहीं करते।